नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 8 मई के महत्वपूर्ण समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों को यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का दैनिक क्विज। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन को और क्वेश्चन नंबर वन क्या है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं, आइए एक एक करके सारे कथनों को देख लेते हैं। पहला कथन है, केवल पुडुचेरी और दिल्ली विधानसभा वाले दो केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिसमें पुडुचेरी, दिल्ली और जम्मू और कश्मीर में विधानसभा की व्यवस्था है। फिलहाल पुडुचेरी और दिल्ली में विधानसभा काम कर रही है। जम्मू और कश्मीर में आगे चल के विधानसभा का चुनाव होगा और विधानसभा का गठन भी वहां पर भी होगा। तो यहां पर यह कहना कि सिर्फ पुडुचेरी और दिल्ली में ही विधानसभा है, ये गलत है, यानी कि आपका पहला कथन गलत है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। और दूसरा कथन क्या है कि ये केंद्र शासित प्रदेश केवल राज्य सूची में वर्णित किसी भी विषय पर कानून बना सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि पुडुचेरी, दिल्ली और आगे चल के जम्मू और कश्मीर में विधानसभा होगी, तो ये जो विधानसभा है वहां पर अपनी एक विधायिका होती है और जिस तरीके से राज्यों के पास राज्य सूची और समवर्ती सूची के किसी भी विषय में कानून बनाने का अधिकार होता है, उसी तरीके से पुडुचेरी, दिल्ली और जम्मू और कश्मीर की विधानसभा के पास भी राज्य सूची में वर्णित विषय और समवर्ती सूची में वर्णित विषय पर कानून बनाने का अधिकार होगा। तो ये कहना कि जो केंद्र शासित प्रदेश जहां पर विधानसभा है वो सिर्फ और सिर्फ राज्य सूची में दिए गए विषयों पर ही कानून बना सकते हैं, ये गलत है। हाँ, यहाँ पर कुछ एक्सेप्शन जरूर है, जैसे दिल्ली के मामले में आप सभी जानते हैं कि दिल्ली राज्य सूची के लोक व्यवस्था, पुलिस और भूमि को छोड़ करके बाकी सारे विषयों पर अपना कानून बना सकता है। उसी तरीके से जम्मू कश्मीर राज्य सूची के सार्वजनिक व्यवस्था और पुलिस को छोड़ करके बाकी सारे विषयों पर कानून बना सकता है। लेकिन जो आपका कथन है उसमें कहा जा रहा है कि ये केंद्र शासित प्रदेश केवल राज्य सूची में वर्णित किसी विषय पर कानून बना सकते हैं, जबकि मैंने आपको बताया कि केंद्र शासित प्रदेश जहां भी विधानसभा होगा वो राज्य सूची के साथ साथ समवर्ती सूची में दिए गए विषय पर कानून बना सकते हैं, यानी कि आपका कथन दो भी गलत है। आइए देख लेते हैं कथन तीन को। और कथन तीन कह रहा है कि राष्ट्रपति केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक उच्च न्यायालय स्थापित कर सकते हैं या उसे समीपवर्ती राज्य के उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत रख सकते हैं। यहां पर इस बात को समझना जरूरी है कि उच्च न्यायालय की स्थापना सिर्फ और सिर्फ संसद के द्वारा की जा सकती है, यानी कि सिर्फ संसद किसी केंद्र शासित प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है।
या उसे निकटवर्ती राज्य के उच्च न्यायालय के अधीन कर सकता है। तो याद रखिएगा कि उच्च न्यायालय बनाने का जो फैसला है वो सिर्फ और सिर्फ संसद के द्वारा लिया जा सकता है, राष्ट्रपति के द्वारा नहीं। यानी कि आपका कथन तीन भी गलत है और इसी वजह से क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कोई भी नहीं। आइए अब दूसरे क्वेश्चन को देख लेते हैं और क्वेश्चन नंबर टू क्या है, हाल ही में चर्चा में रहा काबसुरा कुदिनेर है। तो यहां पर चर्चा हो रही है काबसुरा कुदिनेर की। सबसे पहले एक न्यूज को यहां पर देख लेते हैं और न्यूज क्या है कि आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा आयुष 64 और काबसुरा कुदिनेर को कोविड पेशेंट्स को दिया जाएगा। यहां पर कोविड 19 की जो दूसरी लहर है उसको देखते हुए आयुष मंत्रालय के द्वारा आयुष 64 और काबसुरा कुदिनेर को वैसे पेशेंट को दिया जाएगा जो कि कोविड 19 से ग्रसित हैं, लेकिन वो सीरियस पेशेंट नहीं है, यानी कि उनमें जो लक्षण है वो बहुत ही ज़्यादा विकराल रूप अभी नहीं ले रहा है, उनमें माइल्ड लक्षण है, यानी कि उनका इलाज अभी घर में हो रहा होगा या फिर उनमें कोई सिम्टम्स देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो ऐसे पेशेंट्स को जो है आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा आयुष 64 और काबसुरा कुदिनेर बांटा जाएगा। तो ये जो आयुष 64 और काबसुरा कुदिनेर है वो एक हर्बल दवाई है और यहाँ पर इनका उपयोग सांस से जुड़े हुए जो बीमारियां होती हैं उसके इलाज में किया जाता है, जिसका उपयोग अब कोविड 19 से ग्रसित जो पेशेंट हैं, जो मरीज हैं, उन पर किया जाएगा। यानी कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो काबसुरा कुदिनेर है या फिर आयुष 64 है वो एक हर्बल दवाई है। यहाँ पर आप देखोगे तो आयुष 64 जो कि 1980 में बनाया गया था और इसका मकसद था मलेरिया के इलाज का, लेकिन अभी देखा गया है कि ये कोविड 19 संक्रमण को भी रोकने में कामयाब हो रहा है, तो इसे भी अभी बांटा जाएगा। यानी कि ये दोनों के दोनों जो हर्बल दवाइयां हैं उसे आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा कोविड पेशेंट को दिया जाएगा। अब आइए देख लेते हैं ऑप्शंस को। अगर आप पहला ऑप्शन पढ़ोगे तो सिद्ध चिकित्सकों द्वारा श्वसन तंत्र के प्रबंधन के लिए उपयोग किया जाने वाला सूत्रीकरण, और यही जो है आपका सही उत्तर है, क्योंकि आपके बी, सी और डी कोई भी यह नहीं बताता कि ये जो दवाई है वो एक हर्बल दवाई है और इसका उपयोग श्वसन तंत्र के उचित प्रबंधन में किया जाता है या उससे जुड़ी हुई बीमारियों को ठीक करने में किया जाता है। यानी कि आपका जो क्वेश्चन नंबर दो है उसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को, और क्वेश्चन नंबर तीन है दृश्य सीमा से परे, जिसे हम बोलते हैं beyond visual line of sight, short में इसे बोलते हैं बी भी एल ओ एस, के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है। तो यहाँ पर बात हो रही है beyond visual line of sight की, और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं। आइए एक एक करके सारे कथनों को देख लेते हैं। पहला कथन है कि दृश्य सीमा से परे उड़ान भरने वाले ड्रोन ऑन बोर्ड उपकरणों द्वारा प्रदान किए गए डेटा द्वारा नियंत्रित होते हैं। तो ये बात सही है कि जो भी beyond visual line of sight पर आधारित जो ड्रोन होते हैं, उन ड्रोनों में जो भी उपकरण होता है, ऑनबोर्ड उपकरण होते हैं, उसी के द्वारा उनको सूचनाएं भेजी जाती हैं, उनको कंट्रोल किया जाता है। तो यहाँ पर जो कथन एक है वो बिल्कुल सही है, यानी कि इनको नियंत्रित करने के लिए जो उनके ऊपर यानी कि ऑन बोर्ड उपकरण है उन्हें निर्देश दिया जाता है और इसी के द्वारा इन ड्रोनों को कंट्रोल किया जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को, और दूसरा कथन है BVLOS के लिए एक ड्रोन की तैनाती की लागत कई अन्य तरीके जैसे मानवयुक्त हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज से अधिक है। तो ये कहना कि जो beyond visual line of sight उस पर आधारित जो ड्रोन है वो महंगे होते हैं, उनका उपयोग करना हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज से अधिक महंगा होता है, ये गलत है। ये एक बहुत ही सस्ता साधन है, इसका उपयोग करके जरूरी दवाइयाँ मरीजों तक आसानी से पहुंचाई जा सकती हैं, वो भी कम खर्च में। यहाँ पर इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज़ भी आया है कि तेलंगाना सरकार ने beyond visual line of sight पर आधारित जो ड्रोन है उनके परीक्षण का मंजूरी दिया है और ये जो ड्रोन होंगे जो कि beyond visual line of sight पर आधारित होंगे, उनका इस्तेमाल वैक्सीन की डिलीवरी में किया जाएगा। तो आप इसी से समझ सकते हैं कि इनका जो उपयोग होता है वो काफ़ी सस्ता होता है और इसीलिए सभी लोग इसका उपयोग कर रहे हैं और तेलंगाना की सरकार ने भी इसके उपयोग की हरी झंडी दी है। तो यहाँ पर यह कहना कि इसका अगर हम उपयोग करेंगे तो ये इसकी जो लागत है वो बढ़ जाएगी, खास करके हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज के परिप्रेक्ष्य में उसकी तुलना में, तो यहाँ पर यह कहना गलत है। यानी कि क्वेश्चन नंबर तीन का सिर्फ जो पहला कथन है वो सही है और इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केवल वन। आइए अब चौथे क्वेश्चन को देख लेते हैं और चौथा क्वेश्चन क्या है, हाजोंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। तो हाजोंग एक समुदाय है, एक आदिवासी समुदाय है और इसके ऊपर कुछ कथन दिए गए हैं और हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। आइए देख लेते हैं एक एक करके दोनों कथनों को। पहला कथन है, हाजोंग मुख्यतः बौद्ध हैं और वे हाजोंग बोलते हैं जो एक इंडो आर्यन भाषा है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ मुख्य बातें बता देता हूं हाजोंग समुदाय के बारे में। ये जो हाजोंग समुदाय है वो चकमा समुदाय के साथ मूल रूप से पूर्वी पाकिस्तान, जिसे अभी हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, उसके चटगांव पहाड़ी इलाके के निवासी थे और 1960 के दशक में जब उनकी जमीन केप्टाई बांध परियोजना के द्वारा डूब गई थी तब उन्हें वहां से भागना पड़ा और वो वहां से भाग करके भारत में प्रवेश कर गए। इसके अलावा चूंकि चकमा जो है वो बौद्ध धर्म को मानते थे और हाजोंग जो कि हिंदू हुआ करते थे, उन पर जो है पूर्वी पाकिस्तान में, जो कि अभी का क्या है बांग्लादेश, उन पर जो है धार्मिक उत्पीड़न भी हुआ करता था और उसके कारण ये लोग पलायन करके भारत में आने लगे। तो यहाँ पर एक बात तो आपको समझना है कि जो चकमा होते हैं वो बौद्ध थे और जो हाजोंग थे वो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको एक बात समझना है कि जो चकमा हैं वो बौद्ध हैं और जो हाजोंग है वो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं, जबकि हमारा जो पहला कथन है वो कह रहा है कि हाजोंग मुख्यतः बौद्ध हैं, जबकि मैंने आपको क्या बताया, हाजोंग मुख्यतः हिंदू होते हैं। यहाँ पर जो भाषा की बात हो रही है कि वे हाजोंग बोलते हैं और जो एक इंडो आर्यन भाषा है, ये वाला पार्ट जो है आपका सही है। ये बात सही है कि हाजोंग जो है वो हाजोंग भाषा बोलते हैं जो कि एक इंडो आर्यन भाषा है, लेकिन जो इसका पहला भाग है जिसमें कहा गया है कि हाजोंग बौद्ध होते हैं, ये गलत है और इसी वजह से आपका पहला कथन गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को, और दूसरा कथन है कि हाजोंग अपने सामाजिक समूह के बाहर विजातीय विवाह करने वाले लोग हैं। तो ये भी गलत है। अगर कोई भी थोड़ा बहुत ट्राइबल्स को जानता होगा, ट्राइबल समुदाय को जानता होगा, तो वो अपने समुदाय से बाहर जो विवाह नहीं करते हैं ज्यादातर समुदायों में, और यहाँ पर हाजोंग के बारे में भी ये बात सही है। यानी कि आपका जो दूसरा कथन है वो भी गलत है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, कोई नहीं। आइए अब एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को देख लेते हैं जो कि 2017 में पूछा गया था, और यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। और पहला कथन है भारत ने विश्व व्यापार संगठन के व्यापार सुविधा समझौते, जिसे हम टीएफए के नाम से जानते हैं, उसकी पुष्टि की है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये टीएफए क्या है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि नौकरशाही और लाल फीताशाही के कारण जो व्यापारी होते हैं वो बहुत ही परेशान रहते हैं। इसके कारण निर्यात करने में, आयात करने में बहुत सारा जो है टाइम लग जाता है, क्योंकि प्रक्रिया बहुत ही जटिल होती है। और इसी के कारण डब्ल्यूटीओ के द्वारा आयात और निर्यात की प्रक्रियाओं को सरल करने के लिए, उसके आधुनिकीकरण के लिए, उसमें सामंजस्य बैठाने के लिए विश्व व्यापार संगठन के द्वारा 2013 के बाली में एक सम्मेलन बुलाया गया और जिसमें विश्व व्यापार संगठन के जो सदस्य थे उन्होंने ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट, जिसे हम टीएफए के नाम से जानते हैं, उसके ऊपर चर्चा हुई और उसको मंजूरी दिया गया, जिसे कि 22 फरवरी 2017 को डब्ल्यूटीओ के सदस्यों के दो तिहाई के समर्थन के बाद लागू कर दिया गया, यानी कि इसे 22 फरवरी 2017 को लागू कर दिया गया। तो यहाँ पर जो आपका पहला कथन है कि भारत ने विश्व व्यापार संगठन के व्यापार सुविधा समझौते की पुष्टि की है, इसके बारे में भी आपको जानकारी देता हूं कि भारत ने भी इस पर साइन किया है और यहाँ पर 22 अप्रैल 2016 को भारत के द्वारा इसकी पुष्टि की गई। तो जो पहला कथन है वो क्या है आपका, सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को, और दूसरा कथन है टीएफए 2013 के विश्व व्यापार संगठन के बाली मंत्री स्तरीय पैकेज का एक हिस्सा है। मैंने आपको अभी बताया कि 2013 में बाली में इस पर एक समझौता हुआ था, यहाँ पर मंत्री स्तरीय सम्मेलन में इस पर चर्चा हुई थी, जो कि यहाँ पर आपका दूसरे ऑप्शन में कहा जा रहा है। तो 2013 भी सही है और बाली भी सही है, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर टू भी क्या होगा, सही होगा। आइए देख लेते हैं कथन तीन को, और कथन तीन है टीएफए जनवरी 2016 में लागू हुआ। मैंने आपको अभी अभी बताया कि टीएफए 22 फरवरी 2017 को लागू किया गया था। इसका मतलब कि आपका जो तीसरा कथन है वो क्या है, गलत है। और यहां पर आपको बताना है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, यानी कि पहला सही है, दूसरा सही है और तीसरा गलत है। और इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, केवल एक और दो। आइए अब आज के Fact of the Day के बारे में चर्चा कर लेते हैं, और यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं यूरोपीय इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में। और इस पर चर्चा करने का कारण क्या है, क्योंकि यहाँ पर एक न्यूज आया जिसमें कहा गया कि European investment bank Pune metro rail project को पूरा करने के लिए 150 मिलियन यूरो की सहायता देने वाला है भारत सरकार को। और इसी को लेकर के हम यहाँ पर यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 1958 में ब्रुसेल में इसकी स्थापना की गई थी, यानी कि यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की स्थापना की गई थी, लेकिन 1968 में इसे लग्जमबर्ग में ट्रांसफर कर दिया गया, यानी कि अभी जो इसका मुख्यालय है वो लग्जमबर्ग में है, लेकिन जब शुरुआत हुई थी 1958 में तब ये कहाँ पर था, ब्रसेल में। और आपको ईयर याद रखना है कि 1968 में इसे लग्जमबर्ग में शिफ्ट कर दिया गया। आपको इसके प्रेसिडेंट का नाम भी याद रखना है और इसका जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है वार्नर होयर। अगर हम इसके काम की चर्चा करें, भूमिका की चर्चा करें, तो इसका मेन उद्देश्य यूरोपीय संघ के जो देश हैं और बाहरी दुनिया के जो देश हैं उनको मदद करना, उनका वित्त पोषण करना, वैसे प्रोजेक्ट्स जिससे कि मानव जाति का भला हो सकता है, जो कि उस देश के विकास के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं, उन प्रोजेक्ट्स को क्या करता है, ये वित्तीय सहायता प्रदान करता है। तो यहाँ पर आपको जानना है, इसी के तहत यहाँ पर यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने पुणे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को भी सहायता प्रदान की है और ये सहायता कितनी है, 150 मिलियन यूरो की। आशा करता हूँ कि आपको आज का ये अंक पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये अंक पसंद आए तो आप जरूर इसे लाइक कीजिए, जरूर इसे शेयर कीजिए और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए कह दिए। तो मिलते हैं दैनिक क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।